तो हेलो स्टूडेंट, आज की क्लास में हम लोग समझेंगे determinant एक्सरसाइज 6.1 का क्वेश्चन नंबर 6 से लेक्चर नंबर 18। अगले क्लास में हम लोग समझ चुके थे क्वेश्चन नंबर 1 से लेके 5 तक। तो क्वेश्चन नंबर 6 क्या करना है, इस determinant को कहा जा रहा है सॉल्व कीजिए। तो इस determinant को सॉल्व करने के लिए हम लोग क्या करेंगे, C2 dash to C2 plus में C3, third first column को सेकेंड कॉलम में ऐड कर लेंगे। तो क्या हो जाएगा, A B C, first column ऐसे रह जाएगा और यह फर्स्ट कॉलम सेकेंड कॉलम में ऐड कर लेंगे। A plus B plus C, B plus C plus A और ए प्लस में बी प्लस में सी, और ए इसको ऐड कर लिए, ए रह जाएगा क्या, ए स्क्वायर बी स्क्वायर और सी स्क्वायर, ये मिल गया। अब देखिए इसमें A B C A B C A B C common है, तो इसको क्या करेंगे, कॉमन ले लेंगे, A plus B plus C, तो क्या आ जाएगा ए बी और सी, यहाँ पर बच जाएगा 1 1 और 1, ए मिल जाएगा A square B square C square. A determinant किस में आ गया, अब 1 1 आ गया, तो इस 1 1 आ गया तो इसको सॉल्व करने के लिए चल देंगे by R1 dash to R1 minus में R2 और फिर R2 dash to R2 minus में R3, यह करते हैं। तो ए रहने देंगे, ए प्लस बी प्लस में सी और इसको सॉल्व करें, इसको इसमें घटाएंगे तो क्या मिलेगा, ए माइनस में बी और 1 माइनस 1 कितना, 0। फिर इसको इसमें घटाएंगे तो ए स्क्वायर माइनस में बी स्क्वायर और ए वाला टर्म घटाएंगे तो बी माइनस में सी, 1 माइनस 1 0 और इसको इसमें घटाएंगे तो बी स्क्वायर माइनस में सी स्क्वायर और ये रह जाएगा सी 1 सी स्क्वायर, दो एलिमेंट 0 तो क्या हो जाएगा, कट जाएगा, और जो कटता हो यहाँ पे साइन रूल माइनस होता है, माइनस लिख लेंगे और ए प्लस बी प्लस में सी, क्या बच गया, ए माइनस में बी और बी माइनस में सी, यहाँ पे कटा 1 तो साइन रूल यहाँ पर होता है माइनस, तो माइनस लिख ली और a square minus B square का सूत्र लिख दीजिए, ए माइनस बी और ए प्लस में बी, और यहाँ भी तोड़ लेंगे बी माइनस सी और बी प्लस में सी, ए कह दे। अब ध्यान देंगे ए प्लस में बी प्लस में C, A minus B A minus B common है, ए माइनस बी कॉमन ले ले, B minus C B minus C common है, बी माइनस सी, क्या बच गया 1 और यहाँ बच गया ए प्लस में बी, यहाँ पर क्या बच गया 1 और यहाँ पे बच गया बी प्लस में सी, और ये रह जाएगा माइनस में A plus B plus C और ए माइनस बी और बी माइनस में क्या हो जाएगा सी, गुना कर दे 1 गुना इतना तो क्या b plus c minus 1 गुना इतना क्या मिलेगा ए प्लस में बी।
A minus A minus B, B B क्या हो जाएगा, कट जाएगा, तो लिख देंगे ए प्लस बी प्लस में सी और A minus B, B minus में सी और ये क्या बच गया, सी माइनस में ए। ये हो गया। यहाँ से माइनस कॉमन लेके आंसर कर सकते प्लस में या ऐसे छोड़ सकते। ये हो गया क्वेश्चन नंबर 6 का फर्स्ट। तो क्वेश्चन नंबर हम लोग समझेंगे 6 का सेकंड करा, इसका सॉल्व किया। इस determinant को सॉल्व करने के लिए क्या ना, यह determinant अल्फाबेटिकल में, जब determinant अल्फाबेटिकल में हो तो इसको सॉल्व करने के लिए हमें क्या चाहिए, 1 1 में रो या कॉलम। तो 1 1 में रो या कॉलम चेंज करने के लिए हम लोग यहाँ पे 1 1 बनाएंगे। 1 1 बनाने के लिए यह फर्स्ट थर्ड कॉलम को फर्स्ट कॉलम में जोड़ लीजिए, C1 dash 2 क्या कह ले, C1 plus में C3, मतलब थर्ड कॉलम को फर्स्ट कॉलम में ऐड करते हैं। तो क्या हो जाएगा, b plus सी और प्लस में a, फिर c plus में a और इसको ऐड करेंगे तो प्लस में b, और a plus b इसको ऐड कर लिए तो क्या हो जाएगा, प्लस में c, और ये रह जाएगा a minus b, b minus c और c minus a, a b c, ये वैसे रह जाएगा। ये देखिए तो कॉमन है तो इसको बाहर कह लेंगे a plus B plus में c, तो यहाँ 1 1 और a 1, और यहाँ क्या बच गया, a minus b, b minus c और c minus में a बच गया a b c। तो अब ये 1 1 आ गया, तो 1 1 आ गया, तब यहाँ से दो एलिमेंट को जीरो बनाएंगे। दो एलिमेंट जीरो बनाने के लिए क्या रूल होता है, R1 dash to R1 minus R2, और फिर क्या होता है R2 dash to R2 minus में R3, ये होता है। तो हम लोग यहाँ पे ऑपरेशन ए लिख देंगे, ए प्लस में बी प्लस में सी, और इसको सॉल्व करें। इस 1 को इसमें घटाएंगे तो क्या मिलेगा, 0, और इसको इसमें घटाएंगे तो क्या मिलेगा, ध्यान देंगे a minus minus plus minus में 2b हो जाएगा, b को घटाएंगे minus b minus b minus 2b और प्लस में c, और इसको घटाएंगे तो a minus में b, और ए घटाएंगे तो क्या मिलेगा, 0, और इसको घटाएंगे तो मिल जाएगा b minus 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 2c और प्लस में a हो जाएगा, और ए घटाएंगे तो b minus में c, और ए बच जाएगा, थर्ड रो वैसे रह जाएगा 1 c minus a और c, ए थर्ड रो रह गया। दो एलिमेंट 0 तो 0 वाला कट करेगा और एलिमेंट कट करेगा, क्या बच गया, a plus B plus में c, और ए यहाँ पे गिवन क्या बच गया, a minus 2b plus c बच गया, और यहाँ पे b minus में 2c plus में a बच गया, और यहाँ पे क्या गिवन है, a minus B और b minus में c, ये रह गया। अब इसको सॉल्व करने के लिए हम लोग क्या करेंगे, क्रॉस मल्टीप्लीकेशन कर लेंगे, a plus B plus C को रहने दीजिए। अब इसको क्रॉस मल्टीप्लीकेशन करेंगे, जो आएगा वही आंसर हो जाएगा। अब b को गुना कर ले तो क्या मिलेगा, a b अब माइनस में 2b square अब माइनस माइनस में क्या हो जाएगा, प्लस में bc, फिर c को गुना करो, c को गुना करो तो क्या मिलेगा, माइनस में ए सी और प्लस में 2bc और ये जाएगा यहाँ पे अब माइनस में सी स्क्वायर, तो एक गुना हो गया। अब लगाएंगे क्या, माइनस और अब इसको इससे गुना करेंगे तो ए से गुना करेंगे क्या मिलेगा, ए बी और माइनस में और 2ac, फिर क्या ना प्लस में ए स्क्वायर। अब बी से गुना करो तो माइनस बी स्क्वायर प्लस में 2bc और माइनस में ए बी, ए आ जाएगा और ये हम लोग क्या कह लिए गुना। अब इसको जरा सॉल्व कर लो, ए प्लस बी प्लस में सी लिखना पड़ेगा यहाँ पर, ए बी और माइनस में 2b square B C और प्लस तो कितना हो जाएगा 3 में बी सी, ये जुड़ जाएगा ना 3 में बी सी, ये आ जाएगा यहाँ पे माइनस में 3 में बी सी हो जाएगा, नहीं क्या हो जाएगा B C, A B C B 2 2 B C क्या हो जाएगा 3 बी सी और माइनस में ए सी और यह रह जाएगा माइनस में सी स्क्वायर माइनस में ए बी और प्लस में 2ac plus में 2ac और यहाँ पर हो जाएगा माइनस और ए माइनस में ए स्क्वायर और माइनस माइनस प्लस में बी स्क्वायर माइनस में 2ab 2bc, 2bc ए माइनस को गुना कर रहे हैं और माइनस माइनस क्या हो जाएगा प्लस में ए बी। अब इसको जरा सॉल्व कर लें, देखेंगे तो ये क्या हो जाएगा ना, कट जाएगा इसमें minus a b plus a b, a cut गया और यहाँ पे क्या कट जाएगा ए सी, और इसमें क्या क्या जो कटेगा उसको लिख लो ए प्लस बी प्लस में सी और ये क्या ना यहाँ पर माइनस में ए स्क्वायर लिख लेंगे और माइनस में यहाँ पर बी स्क्वायर और यहाँ पे 2b, तो माइनस में बी स्क्वायर फिर माइनस में सी स्क्वायर और ए लिख लीजिए। यहाँ पर ध्यान दें प्लस में ए बी और प्लस में ए बी, यहाँ पे 2bc और माइनस 2bc तो क्या हो जाएगा प्लस में बी सी और माइनस में ए सी और प्लस में 2ac तो क्या हो जाएगा प्लस में ए सी। ये हो गया आंसर। तो यही क्या हो गया, यही आंसर हो गया। तो इसका मान क्या आएगा, ये आ जाएगा, ये हो गया आंसर। तो क्वेश्चन नंबर करा 6 का थर्ड ए करा, इसको हल कीजिए। तो इस determinant को सॉल्व करने के लिए क्या करेंगे, C1 dash 2 C1 plus C2 plus C3 तीनों कॉलम को ऐड कर लीजिए। तो तीनों कॉलम को ऐड करेंगे, ए माइनस में बी और प्लस में बी माइनस सी और प्लस में सी माइनस ए, फिर बी माइनस सी प्लस में सी माइनस ए और प्लस में ए माइनस बी प्लस में सी माइनस ए और प्लस में ए माइनस बी और प्लस में बी माइनस में सी और ए रह जाएगा B minus C, C minus A और ए माइनस में बी।
C minus A, A minus B और बी माइनस में सी, ए रह गया। अब यहाँ पे क्या ना, ये तीनों कॉलम को क्या करें, दोनों कॉलम को फर्स्ट कॉलम में जोड़ लिए, सेकेंड कॉलम थर्ड कॉलम वैसे रह जाता है। अब यहाँ पे कट करें तो बी ए सब कट जाएगा और इसको घटाएंगे तो घट कर क्या आ जाएगा 0, इसको भी सभी घटाएंगे 0, इसको भी घटाएंगे सभी को 0, और ये बच गया B minus C, C minus A और A minus B, C minus A, A minus B और बी माइनस में सी। तो हम लोग जानते हैं प्रॉपर्टीज में समझ चुके कि कोई एक रो के कोई एक कॉलम में कोई प्रत्येक एलिमेंट क्या हो 0, तो उस determinant का मान क्या होता है 0। ये हो गया क्वेश्चन नंबर 6 का थर्ड। तो क्वेश्चन नंबर हम लोग समझेंगे क्या ना 6 का 4। 6 का 4 में क्या करा है कि यदि ओमेगा इकाई का काल्पनिक मूल है तो निम्नलिखित में से मान ज्ञात कीजिए। तो ये निम्नलिखित इस determinant का कहा जा रहा मान ज्ञात कीजिए जब एक ओमेगा क्या है काल्पनिक मूल है, और एक काल्पनिक मूल है तो हम लोग सभी जानते हैं 1 plus omega plus omega square का वैल्यू क्या होता है 0 होता है। और कह रहा है इसका मान बताइए, तो इसका मान ज्ञात करने के लिए क्या कर दें, dash 2 C1 plus C2 plus में C3, तीनों कॉलम को जोड़ लिया जाए। अब यहाँ पे 1 प्लस ओमेगा प्लस में क्या ओमेगा स्क्वायर और ओमेगा और ओमेगा स्क्वायर प्लस में 1, ओमेगा स्क्वायर प्लस में 1 प्लस में omega, third column second column को किसमें जोड़ दिए फर्स्ट कॉलम में, और इस सेकेंड कॉलम वैसी रह जाएगा, थर्ड कॉलम भी वैसी रह जाएगा। और एक कह लिए हम लोग सूत्र से कह सकते हैं कि 1 plus omega plus omega square का रिजल्ट क्या होता है 0, इसका भी रिजल्ट 0, इसका भी क्या रिजल्ट 0, और ये रह जाएगा omega omega square omega square 1 1 और ओमेगा। तो हम लोग इसका determinant का मान क्या हो जाएगा 0, क्योंकि फर्स्ट कॉलम के प्रत्येक एलिमेंट क्या है 0, तो इस determinant का मान क्या होगा 0। और एक पॉइंट हम लोग समझ ले, जब determinant ओमेगा से रिलेटेड हो या एक काल्पनिक मूल से रिलेटेड हो तो वह determinant का मान हमेशा हमेशा क्या होता है 0 होता है। तो क्वेश्चन नंबर हम लोग समझेंगे क्या ना 5। तो क्वेश्चन नंबर 5 का रहा है, तो क्वेश्चन नंबर 5 का रहा है कि ए बी सी किसमें है एपी में है, तो निम्नलिखित का मान, तो इसका मान ज्ञात कीजिए। इस determinant का मान ज्ञात करने के लिए पहले क्या गिवन है condition A B C, A given है ए बी सी किसमें है एपी में है, एपी में है, तो एपी में है तो एपी का रूल हम लोग लगाएंगे। जब determinant एपी में रहता तो उसको रूल लगाने के लिए, उसको सॉल्व करने के लिए पहले एपी का रूल लगाते हैं। तो एपी का रूल क्या होता है T2 T2 मतलब b और माइनस में T1 बराबर T3 मतलब c और माइनस में T2। तो AP का रूल क्या होता है ना, T2 minus T1 बराबर T3 minus T2। Minus भी इधर जाएगा तो क्या हो जाएगा 2b और इधर आ जाएगा तो क्या मिल जाएगा a plus में c। तो 2b बराबर क्या a plus सी। तो इस determinant AP में है तो इसको सॉल्व करने के लिए हमें क्या चाहिए, a plus में c और a और c को जोड़ देंगे और फिर b में क्या चाहिए 2b, b में 2 गुना कर देंगे, मतलब इसका ऑपरेशन होगा R1 dash to R1 plus में R3, तीसरा रो को फर्स्ट रो में जोड़ेंगे और साथ में R2 dash to 2R2, R2 में कितना गुना करेंगे, 2 गुना करेंगे। तो यहाँ पे लिखेंगे हम लोग, इसको ऐड करेंगे इस रो को, मतलब तीसरा रो को पहला रो में, तो 4 2 कितना आ जाएगा 6 बाई और प्लस में 10 और इसको जोड़ेंगे तो 12 बाई और प्लस में और ये आ जाएगा 16 और इसको जोड़ेंगे तो 18 बाई और प्लस में क्या ना 2a plus में c, ये हो गया। अब करा दूसरा रो में गुना करेंगे तो दूसरा रो में क्या गुना करना है 2, तो 3 दूना 6 बाई प्लस में 10, इसमें 12 बाई और प्लस में 16 और इसमें 9 दूनी 18 बाई प्लस में 2b। तो 2 गुना किए तो 2 क्या करना पड़ेगा डिवाइड, क्यों, क्योंकि जिस ऑपरेशन में गुना करते उसी में ऑपरेशन करते तो क्या करना पड़ता है बैलेंस करना पड़ता है। और ये थर्ड रो वैसी रह जाएगा 4 बाई और प्लस में 6 और ये रह जाएगा 7 बाई प्लस में 9 और 10 बाई प्लस में c। अब यहाँ पे हम लोग लिखते हैं, ध्यान देंगे, और ए रह जाएगा हाफ, हाफ को रहने दीजिए और ये 6 बाई 6 बाई प्लस में 10 और 12 बाई 12 बाई प्लस में 16 और ये 18 बाई 18 बाई प्लस में a plus c, a plus c बराबर a plus c बराबर क्या लिख सकते हैं 2b और a लिख दीजिए 2b। और थर्ड रो को भी लिख देंगे, थर्ड रो क्या है 6 बाई प्लस में 10 और 12 बाई प्लस में 16 और 18 बाई प्लस में 2b। ये है आपका क्या ना सेकेंड रो, तो सेकेंड रो वो लिख दिए। अब थर्ड रो लिख लेंगे, थर्ड रो क्या है ना 4 बाई प्लस में 6, 4 बाई प्लस में 6 और 7 बाई 7 बाई प्लस में 9 और एक 10 10 बाई प्लस में c। हम लोग सभी जानते हैं कि इसमें फर्स्ट रो इक्वल है क्या ना सेकेंड रो के। यदि determinant के कोई दो रो समान हो जाए तो पहला रो और दूसरा रो देखे तो समान है, तो यह समान है तो यह सारणिक का मान क्या होगा 0। प्रॉपर्टी में समझे थे कि दो रो समान हो जाए उस determinant का वैल्यू क्या होता है, जीरो। जीरो गुना समथिंग क्या मिलेगा, जीरो। ये हो गया आंसर। तो एक पॉइंट यहाँ पे निकलता है, जब भी determinant किसमें हो, एपी से रिलेटेड हो, तो उस determinant का वैल्यू हमेशा क्या होता है, जीरो। तो दो क्वेश्चन यहाँ पे हम लोग समझ पाए ऑब्जेक्टिव में, जब ओमेगा से रिलेटेड होगा तो उस determinant का वैल्यू हमेशा जीरो आएगा, और जब एपी में होगा, जब एपी से रिलेटेड determinant होगा तो उसका वैल्यू भी क्या आता है, जीरो आता है। ये हो गया क्वेश्चन नंबर 6 का 5। तो क्वेश्चन नंबर हम लोग समझेंगे 6 का 6 से करा, इसका भी मान ज्ञात किए थे। इस determinant का मान ज्ञात करने के लिए क्या ना लगाएंगे by C1 dash to C1 plus C2 plus में C3, दोनों column second column first column third column को और सेकेंड कॉलम को किसमें जोड़ दीजिए, फर्स्ट कॉलम में जोड़ देंगे। तो x यहाँ पे जोड़ लीजिए, x plus में y plus में x plus में y, y plus में x plus में y plus में x और x plus में y plus में x plus में y, ये दोनों कॉलम को किसमें जोड़ लिए, फर्स्ट कॉलम, और इस सेकेंड कॉलम वैसी रह जाएगा और थर्ड कॉलम भी क्या ना वैसी रह जाएगा और ए रह गया। अब इसमें देखें तो क्या ना x plus y x plus y क्या हो जाएगा, 2x अब 2y, और यहाँ पे 2x 2y और 2x 2y और ए मिल गया, ए मिल गया y और x plus y x, x plus y x और y और ए लिख लिए। तो इसमें क्या ना एक फर्स्ट कॉलम के देखें तो प्रत्येक एलिमेंट सेम है, तो इसको क्या कर सकते हैं, कॉमन ले लेंगे। तो एक कॉमन ले लेंगे क्या ना 2x plus में 2 बाई एक कॉमन क्या लिए, तो यहाँ क्या बच जाएगा 1 1 1 1 1 और 1, और ए मिल जाएगा बाई एक्स प्लस में बाई और एक्स, ये रह गया। और यहाँ क्या हो जाएगा एक्स प्लस में बाई और एक्स और ए बाई और ए लिख लिए दोनों को। अब ए 1 1 आ गया, 1 1 आ गया तो दो एलिमेंट को जीरो बनाएंगे। जीरो बनाने के लिए रूल जानते हैं, R1 dash to R1 minus R2 और R2 dash to R2 minus में R3 और ए कह लेंगे। तो इसमें दो कॉमन है, दो कॉमन भी ले लीजिए, x plus में बाई ए लिख दीजिए, 1 माइनस 1 0 और बाई बाई कट जाएगा तो क्या बचेगा माइनस में x, इसमें x x cut जाएगा क्या बचेगा बाई। अब इसको इसमें घटाएं 0, इसको घटाएंगे क्या बचेगा बाई, ए घटाएंगे तो x minus में बाई रह जाएगा, 1 x और बाई, दो एलिमेंट 0 कट जाएगा और एक कट जाएगा, क्या बच जाएगा 2x plus में बाई और ये क्या बच गया माइनस एक्स बाई और बाई और एक्स माइनस में बाई।
अब ये रह जाएगा 2x plus में y, जरा सॉल्व कर ले इसको, तो क्या मिलेगा माइनस में x square minus minus plus में एक्स वाई और माइनस वाई गुना वाई क्या हो जाएगा वाई स्क्वायर। अब इससे माइनस कॉमन ले ले तो x plus में y, minus common लेंगे तो माइनस वाला टर्म प्लस, प्लस वाला टर्म माइनस और प्लस में वाई स्क्वायर। तो ये इसका सूत्र बन गया, किसका सूत्र बन गया तो एक्स क्यू और प्लस में वाई क्यू का, ये हो गया आंसर। तो क्वेश्चन नंबर हम लोग समझेंगे 7। 7 क्या ना इस इतना बराबर इतना साबित कीजिए, LHS बराबर RH दिखाए। तो LHS बराबर RH दिखाने के लिए ये determinant किसमें अल्फाबेटिकल में, तो इसको सॉल्व करने के लिए 1 1 बनाना पड़ेगा। 1 1 बनाने के लिए क्या करेंगे हम लोग, R1 में x, R1 नहीं C1 में x multiplication करेंगे और x into C1, और C2 में y multiplication करेंगे और C3 में z multiplication करेंगे। अब ऐसा क्यों कर रहे हैं, क्योंकि हमें 1 1 बनाना है। तो इसमें क्या ना x गुना करेंगे x square x cube और मिल जाएगा x by Z. तो C1 में क्या गुना करना, x, x गुना किए तो क्या करना पड़ेगा, बैलेंस करना पड़ेगा, बैलेंस कर दे। C2 में क्या गुना करना, बाई, तो बाई गुना करेंगे, बैलेंस करेंगे, क्या आ जाएगा बाई स्क्वायर बाई क्यू और x by Z. C3 में क्या गुना करना, z गुना करेंगे तो बैलेंस करेंगे z, और ये हो जाएगा z square z cube और x by Z, ये लिख दिए। अब देखिए x by z x by z common है, इसको बाहर कह लेंगे x by Z, पहले से था x by Z, तो यहाँ क्या मिल जाएगा x square y square z square, x cube y cube और जेड क्यू, यहाँ मिल जाएगा 1 1 और 1, तो ये कट गया। तो ये ना रो में 1 1 आ गया, तब इसका ना हम लोग सॉल्व कर लेंगे। तो इस रो में 1 1 आ गया तो दो एलिमेंट को 0 बनाएंगे, तो दो एलिमेंट 0 बनाने के लिए लिख लीजिए C1 dash to C1 minus C2 और C2 dash to C2 minus C3, operation यह होगा और इसको सॉल्व कर लेंगे। तो ये क्या मिल जाएगा यहाँ पे, और इसको इसमें घटाएंगे, दूसरा कॉलम को पहला कॉलम में, दूसरा कॉलम को पहला कॉलम, इसको इसमें घटाएंगे तो एक्स स्क्वायर माइनस में वाई स्क्वायर और एक्स क्यू माइनस में वाई क्यू, 1 माइनस 1 कितना 0, ये हो गया। फिर अब थर्ड कॉलम को सेकेंड कॉलम में घटाएंगे, थर्ड कॉलम को सेकेंड कॉलम में घटाओ तो ये आ जाएगा वाई स्क्वायर माइनस में जेड स्क्वायर और ये बाई क्यू माइनस में जेड क्यू, और ये 1 माइनस 1 घटाएंगे क्या आ जाएगा 0।
और ये लिख दीजिए z square z cube 1। तो दो एलिमेंट 0, एक कट जाएगा और एक कट जाएगा और बच जाएगा जिसको लिख देते ए आपका फॉर्मूला बन रहा है, लिख देंगे x minus Y और x plus में y, ए भी बन रहा तो z इसको लिख देंगे y minus में z और y plus में z, ए लिख दिए। और क्या बच गया a cube minus b cube, ये भी फॉर्मूला तोड़ दो, x minus Y और क्या हो जाएगा एक्स स्क्वायर अब प्लस में एक्स वाई प्लस में वाई स्क्वायर, और इसका तोड़ लेंगे तो y minus Z क्या हो जाएगा y square y z y z और प्लस में जेड स्क्वायर और ए हो गया और ए तोड़ ले। अब इसको हम लोग क्या करेंगे, सॉल्व कर लेंगे। तो इसको जो बचा उसी को लिख दिए केवल फॉर्मूला तोड़कर। अब देखिए इसमें तो कॉमन दिख गया नहीं, अब यहाँ देखिए x minus y x minus y common है तो x minus Y common ले ले तो क्या बचेगा x plus में y और यहाँ क्या बचेगा x square plus में एक्स वाई प्लस में वाई स्क्वायर बचेगा और ये लिख दिए। इसमें y minus z y minus z common ले ले, y minus z common ले ले, क्या बचेगा y plus में z और यहाँ बचेगा वाई स्क्वायर वाई जेड और प्लस में जेड स्क्वायर, ये मिल गया। अब ये रहने दे x minus y y minus z और अब इसको क्रॉस मल्टीप्लिकेशन कर लेंगे और सॉल्व करेंगे, ए आ जाएगा। अब जरा क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करते थे, x गुना क्या आ जाएगा एक्स वाई स्क्वायर, फिर एक्स वाई जेड और फिर क्या हो जाएगा यहाँ पर एक्स जेड स्क्वायर। अब बाई से गुना करेंगे तो बाई क्यू और प्लस में बाई स्क्वायर जेड और प्लस में बाई जेड स्क्वायर, ये हो गया। अब क्या लगाएंगे माइनस माइनस, अब माइनस, अब ये वाला टर्म गुना होगा तो बाई को सभी के साथ गुना करेंगे तो क्या मिलेगा और एक्स एक्स स्क्वायर बाई और प्लस में एक्स बाई स्क्वायर और प्लस में बाई क्यू। अब जेड से गुना करो तो प्लस में एक्स स्क्वायर जेड और प्लस में एक्स बाई जेड और प्लस में बाई स्क्वायर जेड, ये हो गया गुना। अब एक गुना करने के बाद अब जो बचेगा उसको लिख देंगे x minus y y minus में जेड। अब ध्यान दे ए माइनस को गुना करेंगे तो सब क्या हो जाएगा माइनस में, सब माइनस में, तो यहाँ पे डायरेक्ट कर दे एक्स बाई स्क्वायर कहीं है नहीं है, एक्स बाई प्लस में x y z plus negative में, माइनस का निगेटिव होगा, और एक्स जेड स्क्वायर कहीं है एक्स जेड स्क्वायर बाई क्यू और माइनस में बाई क्यू, ये कट जाएगा, माइनस गुना होगा तो सब माइनस में हो जाएगा, और y square z, y square z एक कट जाएगा और एक कट जाएगा, y z square, y z square, y z square नहीं है, अब जो नहीं है जो बच गया उसको लिख दीजिए, क्या बच गया एक्स वाई स्क्वायर और प्लस में एक्स जेड स्क्वायर और प्लस में ये बच गया वाई जेड स्क्वायर और माइनस में x square y, x square y और प्लस में एक्स वाई स्क्वायर और माइनस में ना माइनस में एक्स वाई स्क्वायर और माइनस में एक्स स्क्वायर जेड और ये बच गया, इतना टर्म बच गया। अब देखिए तो यहाँ पे एक टर्म छूट गया था एक्स बाई ए वाला टर्म और ये वाला टर्म कट रहा है। अब जो बचा हुआ उसको यहाँ पे रफ करके, तो यहाँ पे रफ करते हैं, ये भी रफ करना पड़ेगा। लो अब एक जो बचा उसके लिख देंगे x minus में y, y minus में z और क्या बच गया यहाँ पे एक्स जेड स्क्वायर और प्लस में वाई जेड स्क्वायर और माइनस में एक्स स्क्वायर वाई और माइनस में एक्स स्क्वायर जेड, ये बचा हुआ। अब ये बचा हुआ, अब इसको हम लोग और रफ कर लेते हैं, x minus y, y minus में जेड। अब ध्यान दे x z square, x z square यहाँ पे और ए माइनस में एक्स जेड स्क्वायर, तो ये दोनों से ना कॉमन ले लीजिए, एक्स जेड कॉमन ले, यहाँ पर जेड बच जाएगा और यहाँ क्या बच जाएगा माइनस में एक्स और प्लस, ये दोनों में क्या कॉमन है तो वाई कॉमन है, तो z square minus x square ये कॉमन हो गया और लिख लेंगे x minus y, y minus z, z minus x, ये फॉर्मूला बन रहा है a square minus b square, तो ये दो दो देगा, एक प्लस में एक माइनस में, माइनस वाला कॉमन ले ले जेड माइनस एक्स, तो यहाँ पर बच जाएगा क्या एक्स जेड और प्लस वाई, प्लस वाला टर्म रह जाएगा जेड प्लस में एक्स और ये रह गया। अब इसको लिख लीजिए यहाँ पे, तो क्या हो जाएगा x minus में y, y minus में z, z minus में x और एक्स जेड और प्लस गुना करो वाई जेड और प्लस में एक्स वाई, ये हो गया आंसर। यही तो हम लोग को प्रूफ करना था। तो क्वेश्चन नंबर हम लोग समझेंगे 8। 8 का रहा ना LHS बराबर RHS दिखाए, इसमें भी LHS बराबर RHS दिखाने के लिए इसमें 1 1 है तो दो एलिमेंट को 0 बना लेंगे। कैसे, इसमें हम लोग ऑपरेशन करेंगे R1 dash to R1 minus में R2 कर देंगे और R2 dash to R2 minus में R3, ये ऑपरेशन करेंगे।
तो ए दूसरा रो को पहला रो में घटाएंगे तो 1 माइनस 1 0, और इसको इसमें घटाएंगे तो a square minus b square plus में बी सी और माइनस में ए सी, ए हो गया। और इसको इसमें घटाएंगे तो ए क्यू माइनस में बी क्यू, ठीक है। फिर इस 1 को इसमें घटाएंगे 0, मतलब तीसरा रो को दूसरा रो में घटाएंगे, इसको इसमें घटाएंगे 0 और ए आ जाएगा b square minus c square plus में सी ए और माइनस में ए बी, और ए घटाओ तो बी क्यू माइनस में ए क्यू और a 1 c square plus a b और माइनस में प्लस में सी क्यू ए लिख दिए। दो एलिमेंट 0, ए कट जाएगा और ए कट जाएगा। अब जो बचा हुआ उसको लिख लेंगे, क्या बच गया a square minus b square, तो इसको ए माइनस बी और ए प्लस में बी तो लिख ही सकते हैं एस, और प्लस में ए दोनों में क्या कॉमन है सी, माइनस सी कॉमन ले लो, तो माइनस दोनों में सी कॉमन ले लो, इसमें भी कॉमन इसमें भी कॉमन, तो माइनस सी कॉमन लेंगे तो माइनस वाला टर्म प्लस हो जाएगा और प्लस वाला क्या हो जाएगा माइनस, ध्यान रखना पड़ेगा। और ये हो गया, यहाँ पर भी सूत्र बन रहा है तो b minus सी और b plus में c कह दिए। अब ये दोनों में क्या कॉमन a है, लेकिन माइनस में a common लेते हैं तो माइनस वाला क्या हो जाएगा प्लस में और प्लस वाला क्या हो जाएगा माइनस में, और a cube minus b cube और ए ए बच गया, तो a cube minus b cube बच गया, तो इसका सूत्र तोड़ ही दीजिए, तो ए माइनस बी और ए स्क्वायर प्लस में ए बी प्लस में बी स्क्वायर ए रहेगा, इसका भी सूत्र बन रहा है तो ए आपका बन जाएगा सॉरी ए सी स्क्वायर, तो इसका सूत्र क्या हो जाएगा बी माइनस में सी और b square b c plus में सी स्क्वायर ए होगा। अब ध्यान दे, अब इसमें देख रहे हैं तो a minus b a minus b common है और a minus b a minus b common है, तो ए माइनस बी कॉमन ले लेंगे तो क्या बचेगा ए प्लस बी और माइनस में सी, यहाँ क्या बचेगा a square a b plus में बी स्क्वायर बचेगा। इसमें b minus c b minus c b minus c common, b minus c common लो तो क्या बचेगा बी प्लस सी और माइनस में ए, और यहाँ क्या बचेगा b square plus b c plus में सी स्क्वायर ए आ गया। अब इसको तिरछा तिरछी हम लोग यहाँ पे सेकेंड ऑर्डर determinant को सॉल्व करेंगे और ए आंसर आएगा। तो इसको सॉल्व करने के लिए इसको रफ करते हैं, यहाँ तक हो गया नोट सभी का। तो इसको हम लोग क्या करते हैं ना रफ करते हैं, यहाँ पे रफ करते, ध्यान देंगे यहाँ तक। अब इसको गुना कर लेंगे। अब हम लोग यहाँ पे यहाँ तक रफ कर लेते हैं।
अब ए गुना कर लेंगे, ए लिख लेंगे A minus B, B minus में सी। अब गुना कर लो, ए से गुना करो, सबसे पहले ए से गुना करें क्या जाएगा ए बी स्क्वायर और माइनस में ए बी सॉरी प्लस में ए बी सी और प्लस में ए सी स्क्वायर। फिर बी से गुना करेंगे, प्लस में बी क्यू प्लस में बी स्क्वायर सी और प्लस में बी सी स्क्वायर। फिर माइनस सी से गुना करेंगे तो माइनस में अब बी स्क्वायर सी और माइनस में अब बी सी स्क्वायर और माइनस में सी क्यू, ए आ गया। अब माइनस लगाएंगे, अब ए बी से इधर इधर गुना करेंगे, बी से बी से सभी में गुना करेंगे, क्या आ जाएगा ए स्क्वायर बी और प्लस में ए बी स्क्वायर और प्लस में बी क्यू हो गया। अब प्लस अब सी ए सी को गुना करो, सी को सभी में गुना करो तो क्या मिलेगा ए स्क्वायर सी और ए बी सी और प्लस में बी स्क्वायर सी। अब माइनस ए को गुना करेंगे, माइनस में ए क्यू माइनस में ए स्क्वायर बी और माइनस में ए बी स्क्वायर, ए हो गया गुना। अब इसको जरा सॉल्व कर लो, A minus B, B minus में सी। अब कुछ कट रहा है तो काट लेंगे, इसमें क्या ना बी स्क्वायर यहाँ पे ए प्लस में और ए माइनस में, ए कट गया, और कटेगा कोई नहीं है और नहीं कट रहा, इसमें भी कोई कट रहा है, ए स्क्वायर यहाँ पे ए स्क्वायर बी और इसमें क्या ना बी स्क्वायर सी, इसमें कोई नहीं कट रहा है, इसमें क्या ना, और ए माइनस में ए बी सी प्लस में ए बी सी, ए कट गया और जो बचा हुआ उसको लिख लेंगे, क्या ना बच गया ए माइनस में और नहीं है। अब जो बचा हुआ टर्म को लिख लीजिए, बचा हुआ सॉरी यहाँ पे माइनस में ए स्क्वायर बी ए कट गया और माइनस में A square B square A cut गया। और अब यहाँ पे बी स्क्वायर सी, अब कोई नहीं कट रहा है तो बी स्क्वायर सी और यहाँ पे भी बी स्क्वायर प्लस में है और यहाँ पे क्या बी स्क्वायर सी माइनस में ए कट गया। अब जो बचा उसको लिख लो, क्या बच गया ए बी स्क्वायर और ए बी सी और प्लस में ए सी स्क्वायर और प्लस में बी क्यू और माइनस में सी क्यू और ए रह गया माइनस में सी क्यू। अब माइनस माइनस गुना करो तो मिल जाएगा माइनस में बी क्यू माइनस में ए स्क्वायर सी माइनस में ए बी सी और माइनस में बी स्क्वायर सी और प्लस में ए क्यू और ए आ गया। अब इसको जरा कट करेंगे, देखेंगे कोई कट रहा है क्या, ए बी स्क्वायर कहीं है, ए बी स्क्वायर नहीं है, और ए बी सी प्लस में और माइनस में A B C, A C square, ए सी स्क्वायर, यहाँ पे ए सी स्क्वायर भी कहीं नहीं है, तो इसको लिख लेंगे ए माइनस में बी, बी माइनस में सी, और ये क्या बच गया ना ए बी स्क्वायर। तो पहले हम लोग लिख लेंगे क्या ना ए क्यू, पहले लिख लीजिए प्लस माइनस में आ जाएगा ना ए प्लस में ए क्यू, तो इसको कट कर देंगे यहाँ पे बी क्यू और ए बी क्यू कट जाएगा, और क्या बच जाएगा यहाँ पर ए बच जाएगा ए, पहले लिख दीजिए हम क्या ना इसमें जो बच गया पहले प्लस में लिख देंगे ए क्यू और माइनस में सी क्यू और ए लिख देंगे अब प्लस में और ए सी स्क्वायर और ए सी स्क्वायर और फिर इसमें और बचा हुआ माइनस में ए स्क्वायर सी और ये लिख दिए, अब प्लस में ए बी स्क्वायर और माइनस में बी स्क्वायर सी और ए टर्म लिख दिए। अब सारे टर्म हम लोग लिख दिए। अब इसको जरा सॉल्व करते हैं, तो इसको हम लोग सॉल्व करेंगे। ए लिख देंगे ए माइनस में बी और बी माइनस में सी, और यहाँ पे देखिए तो एक कॉमन है ए माइनस में सी और ए माइनस में सी, और ये बच जाएगा ए स्क्वायर प्लस में ए सी प्लस में सी स्क्वायर और प्लस में यहाँ पर क्या हो जाएगा ना ए सी कॉमन है, ए सी कॉमन है तो क्या बचेगा यहाँ पे सी और माइनस में ए, तो माइनस में ए सी कॉमन ले तो क्या बचेगा ए माइनस में सी और प्लस में इसमें क्या कॉमन है ना माइनस में सॉरी बी स्क्वायर कॉमन ले प्लस में तो ए बच जाएगा ए माइनस में सी, तो अब ए माइनस में बी, बी माइनस में सी, तो अब A minus C, A minus C, A minus C common है, ए माइनस सी कॉमन ले ले तो क्या बचेगा ए स्क्वायर प्लस में ए सी प्लस में सी स्क्वायर और यहाँ माइनस में ए सी बचेगा और यहाँ पे प्लस में क्या बच जाएगा B square, A C A C क्या हो गया कट गया और ये क्या बच जाएगा ए माइनस में बी, बी माइनस में सी और ए माइनस में, यहाँ माइनस कॉमन ले लो तो ए माइनस वाला प्लस, प्लस वाला माइनस हो जाएगा, तो क्या बचेगा ए स्क्वायर और बी स्क्वायर और प्लस में सी स्क्वायर। यही तो हम लोगों को क्या करना था, प्रूफ करना था। A minus B, B minus C, C minus A आ गया, A square B square C square, A square B square C square, वो क्या में आएगा माइनस में आएगा और ए रिजल्ट क्या आया माइनस में, ए हो गया। तो क्वेश्चन नंबर समझेंगे 9 का फर्स्ट करा, इस determinant बराबर क्या ना साबित कीजिए ए क्यू LHS बराबर RH दिखाए। तो इस determinant को साबित करने के लिए हम लोग करेंगे क्या ना LHS चलेंगे और क्या चल देंगे LHS। तो हम लोग जानते हैं determinant के कोई एक रो में या कोई एक कॉलम के एक प्रथम कॉलम में दो दो एलिमेंट जुड़ा हुआ है तो प्लस चिन्ह के साथ है, तो यह determinant का मान कितने determinant में बढ़ता है, दो determinant में बढ़ता है। प्लस चिन्ह है तो प्लस चिन्ह के साथ बढ़ेगा। प्रथम एलिमेंट प्रथम determinant में और सेकेंड एलिमेंट सेकेंड determinant में लिखते। इस तरीके से फिर से प्रथम कॉलम में दो दो एलिमेंट जुड़ा हुआ प्लस चिन्ह के साथ तो दो determinant बढ़ता, यह सारणिक का मान दो सारणिक के मान में बढ़ जाता। और एक प्रथम अवयव प्रथम determinant में, सेकेंड अवयव सेकेंड determinant में, शेष अवयव दोनों determinant में, शेष अवयव दोनों determinant में, और ए लिख ली और शेष अवयव दोनों determinant x 2x 3x और x 2x और 3x ए लिख लिए। अब यहाँ पे ध्यान दे, इसमें x common है, x common ले ले तो क्या बचेगा 1 5 और 10। इसमें भी x common है तो 1 4 और 8, इसमें x common है तो क्या बचेगा 1 2 और 3 प्लस इसमें देखें तो y common है तो क्या बच जाएगा इसमें 1 4 और 8, इसमें x common है तो 1 4 और 8, इसमें x common है तो 1 2 और 3, ये आ गया। अब हम लोग यहाँ पे लिख लेंगे क्या ना, ये 1 1 आ गया तो ये 1 1 आ गया तो इसको ऑपरेशन कर लीजिए क्या ना, c1 dash to c1 minus c2 और c2 dash to c2 minus में c3 से हल कर ले तो ए मिल जाएगा यहाँ पर x into x into x, तो क्या मिल जाएगा x cube। इस 1 को इसमें घटाएंगे 0, 4 को इसमें घटाओ 1, 8 को इसमें घटाओ 2। फिर अब तीसरा कॉलम को दूसरा कॉलम में घटाओ, इसको इसमें घटाओ तो 1 माइनस 1 कितना 0, इसमें घटाएंगे 2 और एक घटाएंगे क्या मिलेगा 5, 1 2 3 रह जाएगा। और प्लस में y into x into x square. हम लोग जानते हैं इसमें क्या ना, ये पहला कॉलम और दूसरा कॉलम दोनों कॉलम क्या है इक्वल है। यदि दो कॉलम समान हो जाए तो इस determinant का मान क्या होगा 0। क्यों? क्योंकि पहला कॉलम दूसरा कॉलम क्या है समान है, तो इस determinant का मान क्या हो जाएगा 0। तो ए लिख लेंगे यहाँ पर, ए 2 0 है कट जाएगा और ये क्या बच गया x cube 1 1 2 2 और 5, 0 गुना समथिंग क्या हो जाएगा 0 हो जाएगा और ये तो 0 हो गया। और x cube 1 गुना 5 5 माइनस 2 गुना 2 कितना 4, और एक घटा लेंगे तो क्या मिलेगा 1, x गुना x cube गुना 1 क्या मिलेगा x cube। ये हो गया क्या प्रूव्ड। हम लोग चले LHS क्या आ गया RHS, यही तो हम लोग को दिखाना था। ये हो गया क्वेश्चन नंबर 9 का फर्स्ट। तो क्वेश्चन नंबर हम लोग समझेंगे 9 का सेकंड। ए करा LHS बराबर क्या दिखाई RHS। तो LHS बराबर आज दिखाना बहुत सिंपल है। तो इसको क्या करो ना, हम लोग इसको सॉल्व करने के लिए हम लोग ये 1 1 बनाना पड़ेगा, क्योंकि इस determinant में क्या है 1 1 नहीं। तो इसको सॉल्व करने के लिए क्या कह ले c1 dash to c1 plus c2 plus 3, first third column second column किसमें जोड़ लीजिए फर्स्ट कॉलम में, तो जोड़ेंगे तो क्या आ जाएगा B B 2 B C C 2 C A A 2 A, तो क्या आ जाएगा 2 आ जाएगा 2 A 2 B और 2 C A आ जाएगा। इसको भी जोड़ेंगे तो क्या मिलेगा 2 A 2 B और 2 C, ए बी तीनों को जोड़ेंगे क्या मिलेगा 2 A 2 B और 2 C, और ए वैसे रह जाएगा C plus A, A plus में बी और बी प्लस में सी, ए भी रह जाएगा ए प्लस में बी, बी प्लस सी और सी प्लस में ए। ए कह लिए दोनों कॉलम को, एक थर्ड कॉलम और सेकेंड कॉलम को जोड़ लिए फर्स्ट कॉलम में, सेकेंड कॉलम थर्ड कॉलम वैसे रह जाएगा। अब देखें तो ए इक्वल है तो इसको कॉमन ले लें, तो दो कॉमन लेके ले लेते हैं, ए प्लस बी प्लस में सी, ए कॉमन ले लिए, 2 2 2 कॉमन था बाहर कर दिए, और A B C A B C A B C A B C लिख दे, तो क्या बचेगा 1, यहाँ भी 1 यहाँ भी 1, और ये मिल जाएगा C plus A, A plus में बी और बी प्लस में सी, और ये मिलेगा ए प्लस में बी, बी प्लस में सी और सी प्लस में ए, ए आ गया। अब इस determinant को सॉल्व करेंगे। इस determinant को सॉल्व करने के लिए 1 1 है तो दो एलिमेंट 0 बनाएंगे, तो 0 बनाने के लिए ऑपरेशन करेंगे R1 dash to R1 minus R2 और R2 dash to R2 minus में R3, ये ऑपरेशन करेंगे। यहाँ पे लिख लेते हैं तो ए लिख लेंगे 2a plus B plus में सी, और 1 माइनस 1 मतलब दूसरा रो को पहला रो में घटा रहे, इसको इसमें घटाएंगे तो 1 माइनस 1 0। अब इसको इसमें घटाएंगे तो ए ए कट जाएगा तो क्या बचेगा बी, तो सी माइनस में बी बचेगा। यहाँ भी देखिए बी बी कट जाएगा और ए ऊपर जाएगा तो क्या मिलेगा ए माइनस में सी। अब तीसरा रो को दूसरा रो में घटाएंगे, इसको इसमें घटाएंगे तो 1 माइनस 1 0 और बी बी कट जाएगा तो क्या बचेगा ए माइनस में सी, और ए वाला सी सी टर्म घट जाएगा कट जाएगा तो ये क्या बच जाएगा बी माइनस में ए, बी माइनस में ए, और ये थर्ड रो वैसी रह जाएगा 1 बी प्लस में सी और सी प्लस में ए, दो एलिमेंट 0, एक कट जाएगा और एक कट जाएगा, क्या बच गया 2 ए प्लस में बी प्लस में सी, क्या बच गया C minus B, C minus B, A minus C और ए माइनस में सी और बी माइनस में ए। अब इस determinant को सॉल्व करने के लिए क्रॉस मल्टीप्लिकेशन कह ले 2a plus B plus में सी, तो एक गुना कह लेंगे सी को क्या मिलेगा बी सी और माइनस में ए सी, और फिर अब बी को माइनस में बी स्क्वायर और माइनस माइनस प्लस में ए बी, अब माइनस, अब इसको इससे गुना कह लो तो क्या हो जाएगा ए माइनस सी के होल स्क्वायर हो जाएगा, नहीं ए माइनस सी के होल स्क्वायर। अब ये लिख लेंगे 2a plus B plus में सी, B C plus minus में ए सी और माइनस में बी स्क्वायर और माइनस में ए बी और ए माइनस, तो ए माइनस बी के होल स्क्वायर तोड़ दो इसको, ए स्क्वायर और प्लस में क्या हो जाएगा ए सी स्क्वायर और माइनस में 2ac हो जाएगा। अब इसको लिख दे 2a plus B plus में सी, बी सी अब प्लस में और ए मिल जाएगा माइनस में ए सी और माइनस बी स्क्वायर माइनस में ए बी माइनस में ए स्क्वायर माइनस में C square minus minus plus में 2ac और जो बचा हुआ उसको अब लिख दिया जाए तो ए 2a plus B plus में सी, तो A B C B C अब माइनस में ए सी और प्लस में 2ac, तो क्या हो जाएगा प्लस में ए सी माइनस में ए बी, ए माइनस में नहीं है ऑलरेडी प्लस में है, तो प्लस में ए बी माइनस में ए स्क्वायर माइनस में बी स्क्वायर और माइनस में सी स्क्वायर, ये आ गया। यही तो हम लोग को प्रूफ करना था, क्या LHS equal to RHS, जो बहुत आसान था। तो क्वेश्चन नंबर हम लोग समझेंगे 9 का थर्ड। एक करा LHS बराबर RHS साबित किया। इसको साबित करना आसान है क्योंकि इस रो कॉलम में क्या है ना 1 1 है, तो इसमें हम लोग LHS चल देंगे बाई क्या कर दीजिए R1 dash to R1 minus में R2 और R2 dash to R2 minus में R3, एक कह ले, और इसको मतलब दूसरा रो को पहला रो में घटा दे, इस रो को इसमें घटा, तो 1 माइनस बन गया 0। इसको इसमें घटाएंगे बाई बाई कट जाएगा और बच जाएगा x minus में z, by square by square cut जाएगा, बचेगा x square minus में z square. अब तीसरा रो को दूसरा रो में घटा, मतलब इसको इसमें घटा दो, 1 माइनस 1 कितना 0, z z cut जाएगा तो बाई माइनस एक्स बचेगा, z square z square cancel होगा तो बचेगा बाई स्क्वायर माइनस में एक्स स्क्वायर, 1 z plus में एक्स, जेड स्क्वायर प्लस में एक्स स्क्वायर, दो एलिमेंट 0, एक कैंसिल और एक कैंसिल, क्या बच गया उसको लिख देंगे, बच गया जेड एक्स माइनस में जेड और यहाँ बच गया बाई माइनस में एक्स, यहाँ पे बच गया बाई माइनस में एक्स और ए लिख देंगे, सूत्र बन गया है एक्स माइनस जेड और एक्स प्लस में जेड। यहाँ पे क्या सूत्र बन गया बाई माइनस एक्स और बाई प्लस में एक्स। अब इसमें x minus z x minus z common है तो x minus Z क्या कह लो कॉमन ले लो, फिर इसमें y minus x y minus x common है तो y minus x common ले लो, तो क्या बच जाएगा यहाँ पे तो कॉमन हो गया 1 और यहाँ बच जाएगा x plus में z। इसमें क्या ये तो कॉमन ले लिए, यहाँ बचेगा 1, यहाँ बचेगा 1 और यहाँ पे बचेगा क्या y plus में x, और ये लिख दें x minus में z और y minus में x, तिरछा तिरछी गुना 1 गुना इतना, तो क्या हो जाएगा y plus में x minus 1 गुना इतना, तो x plus में z, तो x minus में z और y minus में x, और a minus गुना होगा तो minus x plus x cancel, तो y minus में क्या आ जाएगा ना z। तो इससे माइनस कॉमन ले लीजिए, क्या कह ले माइनस कॉमन ले ले, माइनस कॉमन लेंगे तो माइनस वाला प्लस, प्लस वाला माइनस, यहाँ से भी माइनस कॉमन ले तो माइनस माइनस प्लस, तो माइनस वाला प्लस, प्लस वाला माइनस, और ये रह जाएगा y minus Z वैसे रह जाएगा। तो देखिए क्या हो गया ना, प्रूफ्ड हो गया। तो LHS बराबर क्या आ गया RHS। तो क्वेश्चन नंबर 9 आपका कंप्लीट हुआ, 9 का थर्ड। तो आज की क्लास इतना ही तक। Thank you student, शुक्रिया, फिर मिलते हैं अगले क्लास में।